सिविल लाइन थाना चेतर के कबाड़ी मौले में सड़क के किनारे डिवाइडर से जाली चुड़ा ले गए चोर वहीं दूसरी और कुछ दुकानों इताले भी चटका है इस थानी लोगों ने चोरी राथ एट से दोबजिक भी छोना बताया सिविल लाइन थाना चेतर के कबाड़ी मौले में सड़क के किनारे डिवाइडर से जाली चुड़ा ले गए चोर वहीं दूसरी और इसी दौरान कुछ दुकानों के ताले भी चटकाए इस थानी लोगों ने चोरी राथ एक से दो बजे के बीच होना बताया जिले में चोरू के होसले बुला इस थानी लोगों के अनुसार घटना देर रात हुई उन्होंने दो लोगों को मोटर साइकल से जाली ले जाते हुए भी देखा हमने उन लोगों से भी बात की थी सडक में लगे डिवाइडर की जालियां सहीत सूने आवासों को बना रहे निशाना चोरों की नजर नेसनल हाईवे और उसके आसपास के इलाके में सिविल लाइन खाने का है मामला रिवा पुलिस चोर उचक के अवैद नसीली कब सिरफ का कारुबार करने वालों को लेकर काफी सकत नजर आ रही है लेकिन कहां बड़ा सवाल यही है जिस तरीके से लगतार जिले में चोरी मार्कवीट के मामले सामने आ रहे हैं उसको देखकर साफ तोर से कहा जा सकता है पुलिस का खौफ जिले में तिल्कुल खत्म हो गया जब जिसकी मर्जी वहां मार्कवीट कर ली जहां इक्छा हुई वहां चोरी कर ली बीते दिनों भी कुछ ऐसा ही मामला नजर आया था आज एक बार फिर से रीवा के छोटी पुल के पास कबारी महले के आसपास सडक पर जालियां चोर चुरा कर ले गए चोरों की हिम्मत तो देखिए इस दोरान उन्होंने कई दुकानों के ताले भी चटका दिये इस दिवाइडर मिला भी आपे दो आपने है कि आदे आपको मोर्टर साइकल मिला देगे ज़ुट साइप अच्छ रहा है कि फख़ा रहाक्त कि प्लाथी दिवाएडर में आपको या मार्केटापी की है अप हमारा कंलेज आप नाइब वोराज किया बाता हैं !! क्या बदाएं क्यों गाय업 हो रहे हैं ? वैं किया बदा भुझे बदा यहा है ? आज हुआ है ताला भी टूटा है ताला भी वहां के टूटा हुआ है यह कि मालिक उपर से जाग आए तो खोरसा वही लोग तो रहे तो नहीं बता सकते को यह चोटी पूल है कि अ कि अ हुआ हुआ है